नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि बढ़ती हुई आबादी किसी भी देश के लिए एक चिंता का विषय मानी जाती है, क्योंकि बढ़ती हुई आबादी के अनुसार संसाधनों को जुटा पाना काफ़ी कठिन या यूँ कहें कि बहुत ही मुश्किल काम होता है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के उन देशों के बारे में जिनकी आबादी साल 2050 में सबसे ज़्यादा होगी। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं दुनिया के उन देशों के बारे में। नंबर एक, भारत। भारत की वर्तमान आबादी लगभग 136 करोड़ के आसपास है और भारत की आबादी इसी तरीके से बढ़ती रही तो साल 2050 में भारत की आबादी बढ़कर के 170 करोड़ हो जाएगी, जो कि बहुत ज़्यादा है। नंबर दो, चीन। चीन की वर्तमान आबादी लगभग 141 करोड़ के आसपास है, लेकिन आप लोगों को जान करके हैरानी होगी कि साल 2050 में चीन की आबादी बढ़ने की बजाय घट जाएगी। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। साल 2050 में चीन की आबादी लगभग 130 करोड़ के आसपास ही रह जाएगी। इसका मेन कारण यही है कि आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते होंगे कि चाइना ने बहुत सालों तक अपने देश में वन चाइल्ड पॉलिसी लागू की थी, जिसका फ़ायदा चीन को आने वाले समय में होने वाला है। नंबर तीन, अमेरिका, जो कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली और अमीर देश माना जाता है, जिसकी वर्तमान आबादी लगभग 32 करोड़ के आसपास है और अमेरिका की आबादी अगर इसी स्पीड से बढ़ती रही तो साल 2050 तक अमेरिका की कुल आबादी 32 करोड़ से बढ़कर के 40 करोड़ हो जाएगी। नंबर चार, नाइजीरिया। नाइजीरिया की वर्तमान आबादी लगभग 19 करोड़ के आसपास है और नाइजीरिया की आबादी जिस प्रकार से बढ़ रही है, अगर उसी प्रकार से बढ़ती रही तो साल 2050 में नाइजीरिया की आबादी बढ़कर के लगभग 40 करोड़ के आसपास हो जाएगी, जो कि वर्तमान आबादी से लगभग दो गुना ज़्यादा है। नंबर पाँच, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की वर्तमान आबादी लगभग 26 करोड़ के आसपास है और इंडोनेशिया की आबादी जिस प्रकार से बढ़ रही है, अगर उसी प्रकार से बढ़ती रही तो भी ये साल 2050 में पहुंच करके मात्र सिर्फ 29 करोड़ ही होगी। नंबर छः, पाकिस्तान। पाकिस्तान की वर्तमान कुल आबादी लगभग 20 करोड़ के आसपास है और पाकिस्तान की आबादी भी अगर इसी तरीके से बढ़ती रही तो साल 2050 में पाकिस्तान की आबादी भी बढ़ करके लगभग 27 करोड़ के आसपास हो जाएगी। नंबर सात, ब्राज़ील। ब्राज़ील की वर्तमान आबादी लगभग 21 करोड़ के आसपास है और ब्राज़ील की आबादी अगर इसी प्रकार से बढ़ती रही तो भी ये साल 2050 तक पहुँच करके मात्र सिर्फ 22 करोड़ ही होगी, जो कि अन्य देशों के मुकाबले काफ़ी अच्छा और कम है। नंबर आठ, बांग्लादेश। बांग्लादेश की वर्तमान कुल आबादी लगभग 10 करोड़ के आसपास है और बांग्लादेश की आबादी जिस प्रकार से आज बढ़ रही है, अगर उसी प्रकार से आने वाले दिनों में भी बढ़ती रही तो साल 2050 में बांग्लादेश की आबादी पहुंच करके 19 करोड़ हो जाएगी, जो कि इसकी वर्तमान आबादी से लगभग दो गुने के बराबर है। नंबर नौ, फिलीपींस। फिलीपींस की वर्तमान आबादी लगभग 10 करोड़ के आसपास है और जिस प्रकार से इसकी आबादी बढ़ रही है, साल 2050 में यही आबादी बढ़ करके लगभग 15 करोड़ 40 लाख के आसपास हो जाएगी। नंबर 10, कोंगो। कोंगो की वर्तमान आबादी लगभग 8 करोड़ के आसपास है और कोंगो की आबादी भी अगर इसी प्रकार से बढ़ती रही तो साल 2050 में यही आबादी बढ़ करके लगभग 15 करोड़ हो जाएगी, जो कि वर्तमान आबादी का लगभग दो गुना है। एक अनुमान के अनुसार इस बात को कहा गया है कि साल 2022 में ही भारत चीन को पछाड़ करके दुनिया में सबसे अधिक आबादी वाला देश होगा, जो कि भारत के लिए एक चिंता का विषय है। दोस्तों, क्या आप लोगों को ऐसा लगता है कि भारत में भी चीन जैसे जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की ज़रूरत है? क्योंकि भारत में बढ़ती हुई जनसंख्या वास्तव में ही एक टाइम बॉम्ब का काम कर रही है, जो कि हमारे देश के लिए काफ़ी घातक है। आप लोगों का इस बारे में क्या सोचना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं।